Hello friends, welcome to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। मैं हरप्रीत पटेल आज आपको पर्यावरण अध्ययन का नया चैप्टर बताऊंगा, एनिमल्स और प्लांट। उसमें पॉइंट है वन्य जीव संरक्षण एवं प्रबंधन। तो अपना टॉपिक शुरू करने से पहले मैं आपसे चाहूँगा कि जिन लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ वो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को भी दबाना मत भूलिएगा। और इससे पहले मैंने दो पार्ट बना लिए हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक मिल जाएगा, आप उन्हें पहले देखें फिर इसको देखिएगा, तब आपको काफ़ी अच्छा लगेगा पढ़ने में, क्योंकि एक सीरीज़ के हिसाब से पढ़ेंगे तो आसानी से कोर्स जो है कवर हो जाएगा। तो शुरू करते हैं। प्राकृतिक आवासों में आवासित जीव जंतुओं को वन्य जीव की संज्ञा दी जाती है। इसमें सरीसृप, उभयचर, मत्स्य, मेरुदंडधारी, बिना मेरुदंडधारी जीव शामिल होते हैं। बढ़ते औद्योगिकरण, जनसंख्या विकास तथा नगरीकरण आदि की वजह से प्राकृतिक वास नष्ट हो रहे हैं। बिल्कुल सही बात है, जो जीव जंतु हैं वो अधिकतर प्राकृतिक वासों में रहते हैं, तो औद्योगिकरण, जनसंख्या विकास और नगरीकरण के कारण वो अपने आवासों को खो रहे हैं, तो प्राकृतिक वास नष्ट हो रहे हैं। अतः उन्हें बचाने के लिए निम्न उपाय हम लोगों के द्वारा किए जाने चाहिए। जैसे प्राकृतिक वास क्षेत्रों की सुरक्षा की जानी चाहिए। बिल्कुल है, जो हमारे द्वारा प्राकृतिक वास नष्ट कर दिए जाते हैं, काट दिए जाते हैं, जला दिए जाते हैं, उनको नष्ट नहीं करना चाहिए। जीवों के अनुकूल पर्यावरणीय दशाओं को पुनर्स्थापित करना, जैसे कि पेड़ पौधे उजाड़ दिए जाते हैं, काट दिए जाते हैं, तो वहाँ की जो पर्यावरणीय दशाएँ होती हैं बदल जाती हैं, उन्हीं को जो है पुनः स्थापित करना, नए पेड़ लगाना, तो इस तरीके से पुनर्स्थापित कर सकते हैं हम जीवों के लिए अनुकूलनी अनुकूलन पर्यावरणीय दशा। आखेट आखेट पर पूर्ण प्रतिबंध लगा देना चाहिए। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि इससे बहुत से जो महत्वपूर्ण जीव जंतु हैं वो मर जाते हैं, काल के गाल में समा जाते हैं, तो आखेट पर पूर्ण प्रतिबंध लगा देना चाहिए। परियोजनाओं के माध्यम से वन्य जीवों की सुरक्षा तथा संरक्षण प्रदान करना चाहिए। तो हमारी सरकार के द्वारा जो है बहुत से वन्य जीव सुरक्षा के लिए जो है योजनाएं चलाई जाती हैं, लेकिन उन पे अमल नहीं होता है इतना, लेकिन फिर भी उन परियोजनाओं पे अमल करना चाहिए और वन्य जीवों को संरक्षण प्रदान करना चाहिए। जन चेतना, लोगों को जागरूक करना चाहिए वन्य जीवों के लिए कि अगर ये नहीं रहेंगे तो क्या होगा, पारिस्थितिकी तंत्र जो है वो बिगड़ जाएगा। इसीलिए लोगों को जागरूक करना चाहिए इन सब चीज़ों के लिए। संरक्षण की विशिष्ट व्यवस्था करनी चाहिए, बिल्कुल सही बात है।
संरक्षण की विशिष्ट व्यवस्था मतलब प्राकृतिक आवास बनाने चाहिए, पेड़ पौधे लगाए जाने चाहिए, नष्ट नहीं करना चाहिए पेड़ों को, यही सब है संरक्षण की विशिष्ट व्यवस्था होनी चाहिए। अनुसंधानों की स्थापना की जानी चाहिए, बिल्कुल अनुसंधानों की स्थापना की जानी चाहिए जिससे कि पता चल सके कि जो वन्य हैं और हमारे जीव हैं वो नष्ट क्यों हो रहे हैं, किन कारणों से नष्ट हो रहे हैं और हम उन्हें कैसे बचा सकते हैं। तो अनुसंधानों की स्थापना होनी चाहिए। अब जो अगला पॉइंट है बहुत ही महत्वपूर्ण है और ये जितने भी वन्य जीव संस्थान हैं किसी न किसी परीक्षा में आए हुए हैं, मैंने उन्हीं को लिखा है। ध्यान से पढ़िएगा और लिख लीजिएगा अगर आपका मन हो, क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण है ये। तो एक तरफ हेडिंग संस्थान पड़ी हुई है और उनका स्थान आपको पता चल जाएगा। तो भारतीय प्राणी विज्ञान सर्वेक्षण केंद्र कहाँ है? ये कोलकाता में है। दूसरा पारिस्थितिकी विज्ञानों का केंद्र बेंगलुरु। भारतीय वन प्रबंधन संस्थान भोपाल में है। हिमालयी पर्यावरण एवं विकास का गोविंद वल्लभ पंत संस्थान अल्मोड़ा में है। इंडियन फॉरेस्ट कॉलेज देहरादून में है। भारतीय वन्य जीव संस्थान ये भी देहरादून में है। वन्य जीव भारतीय वन्य जीव संस्थान देहरादून। भारतीय वनस्पतिक उद्यान कोलकाता बहुत ही महत्वपूर्ण, सभी महत्वपूर्ण है। मैं इसमें आपको ये नहीं बता सकता कि ये महत्वपूर्ण नहीं है, क्योंकि ये सभी जो दिए हुए हैं संस्थान इस किसी न किसी परीक्षा में पूछे गए हैं। अगला है सलीम अली पक्षी विज्ञान तथा प्राकृतिक इतिहास केंद्र कोयम्बटूर तमिलनाडु। अगला है राष्ट्रीय पर्यावरण शोध संस्थान नागपुर में है। अगला है भारत का विशाल संग्रहालय, सबसे विशाल संग्रहालय चेन्नई में है। भारत का सबसे बड़ा मछली घर है मुंबई में। भारत का सबसे विशाल चिड़ियाघर है अलीपुर कोलकाता में। भारत का सबसे विशाल पक्षी उद्यान भरतपुर में है। भारत का सबसे बड़ा चिड़ियाघर क्रूगर दक्षिण अफ्रीका में है। विश्व में सबसे अधिक जंतु संग्रह वाला जंतु उद्यान है बर्लिन जर्मनी में। अब आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग पढ़ेंगे वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, Wild life protection act. वन्य जीवों की सुरक्षा एवं संरक्षण के लिए समय समय पर कई नियम तथा कानून पारित किए गए। तो ये कानून है, काफ़ी महत्वपूर्ण है, जो मैं, जो महत्वपूर्ण है उनको मैंने टिक कर दिया है। Madras wild elephant preservation act अट्ठारह सौ तिहत्तर, all India elephant preservation act उन्नीस सौ उन्यासी, वर्ल्ड बर्ड प्रोटेक्शन एक्ट अट्ठारह सौ अट्ठासी सत्तासी और बंगाल राइनोसेरस प्रिजर्वेशन एक्ट 1932 महत्वपूर्ण है ये, इसीलिए मैंने इसको टिक किया हुआ है। Central board of wild life उन्नीस सौ बावन वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर बहुत ही महत्वपूर्ण है। भारतीय वन्य जीव बोर्ड वन्य जीव संरक्षण अधिनियम के अधीन उन्नीस सौ पचासी में भारतीय वन्य जीव बोर्ड की स्थापना हुई। इसकी अध्यक्षता भारत के प्रधानमंत्री करते हैं। यह वन्यजीव संरक्षण की अनेक योजनाओं के क्रियान्वयन की निगरानी और निर्देश देने के लिए शीर्षस्थ एजेंसी है। अधिनियम के अधीन प्रत्येक राज्य के लिए वन्य जीव सलाहकार बोर्ड का गठन किया जाता है। इसी के अंतर्गत जो है आपका भारतीय वन्य जीव बोर्ड के अंतर्गत जो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पचासी में हुई थी और जो इसके जो अध्यक्ष होते हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं और ये योजनाएँ बनाता है वन्य जीवों के लिए, संरक्षण प्रदान करने के लिए योजनाएँ ये क्रियान्वित करता है। अब अगला है botanical survey of India B S I, zoological survey of India Z S I, दोनों संकटग्रस्त, दुर्लभ तथा आपदाग्रस्त प्रजातियों की सूची तैयार करते हैं। मैं आपसे जब ये चैप्टर ख़त्म हो जाएगा पहला, उसके बाद मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दूंगा, तब आपको समझ में आएगा कि मैंने जो पढ़ाया हुआ है कैसे पढ़ाया हुआ है और कैसे उसके प्रश्न बनेंगे। तो उसी तरीके से, और CTET के एग्ज़ाम में कभी क्वेश्चन रिपीट नहीं होता है, हमेशा असर्शन से आता है प्रश्न, काफ़ी अच्छा होता है और अगर आप अच्छे से पढ़ते हैं तो आप कर लेंगे पेपर को। अगला पॉइंट है वन्य जीव संरक्षण अधिनियम के अधीन कतिपय जैव भौगोलिक क्षेत्रों का गठन किया गया है। वे संकटग्रस्त प्रजातियों को प्राकृतिक पर्यावास संस्था संसाधन तथा संरक्षण उपलब्ध कराते हैं तथा जैव विविधता को सुरक्षित रखते हैं। ये तीन प्रकार के होते हैं। ये तीन प्रकार के होते हैं, जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र, राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य। तो अब हम लोग पढ़ेंगे जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र के बारे में। इसका उद्देश्य जैव विविधता व पारिस्थितिकी तंत्र दीर्घकालीन संरक्षण प्रदान करना है। देश में पहला जैवमंडल क्षेत्र उन्नीस सौ छियासी में नीलगिरी में स्थापित किया गया था। बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है ये, हो सकता है पूछ ले कि देश में पहला जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र कौन सा है, तो नीलगिरी है। वर्तमान में देश में 18 जैव आरक्षित क्षेत्र हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है, पूछ लेता है एग्जाम में। अब हम लोग पढ़ेंगे राष्ट्रीय उद्यान व अभ्यारण्य के बारे में, और डिटेल से मैं इनको राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य के बारे में अगले पार्ट में बताऊंगा। तो भारत में प्राकृतिक तथा वन्य क्षेत्रों को राष्ट्रीय उद्यानों एवं वन्य जीव अभ्यारण्यों के रूप में सुरक्षित रखने के लिए प्रयास किए गए हैं। इस संदर्भ में उन्नीस सौ तिरासी में नेशनल वाइल्ड लाइफ एक्शन की शुरुआत की गई। वर्तमान में कुल 105 राष्ट्रीय उद्यान तथा 532 अभ्यारण्य हैं। तो मेरा वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है और कल राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य के बारे में डिटेल से चर्चा करेंगे, कौन सा महत्वपूर्ण है, किस राज्य में है। Thank you friends. अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। Thank you.